Hello everyone, the online Guru में मैं Sunil Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम 25 से लेकर 30 March 2022 तक के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs को देखेंगे जो कि आपके इन वेरियस एग्जामिनेशंस में हेल्प करने वाले हैं। ऐसे ही रेगुलर सेशंस हम आपके लिए अपलोड करते हैं, तो इन सभी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। सो प्रीवियस सेशन में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे थे और उनके आप लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिए। लाइक मार्टर डे जो है वो हम लोग थर्टीएथ जनवरी को भी मनाते हैं। ब्रिक्स का फुल फॉर्म हो चाहे अदर जो भी क्वेश्चन हो, उन सभी का आप लोगों ने यहाँ पे करेक्ट आंसर दिया है। आज भी इस सेशन में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस ड्रॉप करूंगा, अगर आप उनके करेक्ट आंसर देते हैं then अगले वाले सेशन में आपके कमेंट को यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी को Unacademy से इंट्रोड्यूस करवाना चाहूंगा। ये इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से आप राजस्थान के एग्जाम्स इजीली क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। Then after login या साइन अप कीजिए, अपने गोल को सिलेक्ट कीजिए, लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए और फ्री क्लासेस के लिए रेफरल कोड में हमारे कोड को यूज कीजिए। Unacademy के बैच ज्वाइन करने के लिए ये बिल्कुल आपका सही टाइम है क्योंकि कुछ ही दिनों में प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा चेंजेस होने वाले हैं। सो अभी सब्सक्राइब कीजिए 10% discount के साथ। Unacademy आपके लिए लेकर आया है आरपीएससी ग्रेड फर्स्ट के टीचर एग्जाम से रिलेटेड बैचेस। यहाँ पे आपका कंप्लीट सिलेबस कवरेज और साथ ही साथ free test series भी होंगी जस्ट 442 पर मंथ में। इसी के साथ ग्रेड सेकंड के लिए भी सेम प्रोविजंस अवेलेबल हैं जस्ट 338 रुपीस में। वीडियो यानी कि विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर या फिर पटवारी के एग्जाम के लिए 250 पर मंथ रुपीस में आपके लिए सब चीजें यहाँ पे उपलब्ध है। ऐसे ही राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का चाहे आप वन रक्षक या वनपाल के एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो 458 पर मंथ और 375 रुपीस पर मंथ में क्लासेस उपलब्ध हैं। ऐसे ही राजस्थान स्पेसिफिक इंग्लिश मीडियम का अगर आप बैच ज्वाइन करते हैं, जेनिथ के नाम से है, वो आपके लिए यहाँ पे उपलब्ध है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए मॉक टेस्ट सीरीज भी यहाँ पे उपलब्ध करवाई गई है। इसी के साथ आप रीट लेवल 1 या लेवल 2 के बैचेस में इनरोल कर सकते हैं जस्ट 375 रुपीज अ मंथ में। और रीट लेवल सेकंड के अंदर भी 375 पर मंथ में आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज भी आपके लिए फ्री है। Unacademy पे अगर आप हमारे कोड का यूज करते हैं तो आपके फीस में जो चेंजेस आएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, 10% का आपको ऑफ मिलने वाला है। तो जब भी आप किसी कोर्स को परचेस करते हैं तो हमारे कोड को यहाँ पे यूज करना मत भूलिएगा।
सो, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। देखिए, टॉपिक आपके सामने आता है कि एक बुक है जिसका नाम क्या है, Indian agriculture toward 2030, a pathway enhancing farmers income, nutritional security and sustainable food and farmers system नाम की जो ये बुक है उसे रिलीज किसने किया? तो नरेंद्र सिंह तोमर जी ने इसे रिलीज किया है, जो कि इंडिया के यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर हैं। तो आपको याद क्या रखना है, इंडियन एग्रीकल्चर टूवर्ड 2030 जो है उसे पब्लिश किसने किया? तो स्प्रिंगर ने इसे पब्लिश किया है, जबकि इसे रिलीज किसने किया? तो नरेंद्र सिंह तोमर जी ने इसे रिलीज किया है। यहाँ पे नीति आयोग और साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन के फूड और एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था। हाल ही में न्यूज आती है और ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि गिलबर्ट एफ हंगबो को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है as a eleventh director general of international labour organisation यानी कि आईएलओ के। बात करें हंगबो के बारे में तो ये जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं कहाँ के, तो याद कर लीजिएगा टोगो नाम की कंट्री के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं ये, और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि आईएलओ के डायरेक्टर जनरल के रूप में इनका जो काम होगा वो अक्टूबर 2022 से यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। ये फर्स्ट अफ्रीकन होंगे जिन्हें इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट किया गया है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है कि फर्स्ट अफ्रीकन पर्सन है जो कि इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट बना देता है। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आप सभी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट न्यूज आपके सामने आती है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से म्यूजियम यानी कि म्यूजियम ऑफ पीएम या फिर प्रधानमंत्री संग्रहालय जो है वो बनाया जा रहा है त्रिमूर्ति स्टेट दिल्ली के अंदर। इसका इनॉग्रेशन जो है वो फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल के दिन किया जाएगा। फोर्टीन्थ अप्रैल इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये बी आर अंबेडकर जी की बर्थ एनिवर्सरी के रूप में भी जाना जाता है। अब यहाँ पे ये जो म्यूजियम होगा इसमें इंडिया के 14 पीएम जो प्राइम मिनिस्टर के रोल में रह चुके हैं उनके कार्यकाल में उन्होंने कौन-कौन से इम्पोर्टेंट वर्क किए वो सारा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जबकि प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू जो थे उनके सभी कार्यक्रम, उनके सभी कार्यों को नेहरू मेमोरियल म्यूजियम के अंदर ही रखा जाएगा, जो कि एज अ उनका रेजिडेंस पॉइंट भी जाना जाता है।
स्टॉकहोम वाटर प्राइज 2022 अवार्ड किया गया है स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट की तरफ से प्रोफेसर विल्फ्रेड ब्रूटेसरा को। ठीक है, प्रोफेसर विल्फ्रेड ब्रूटेसर्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके लिए, क्योंकि ये जो स्टॉकहोम का वाटर प्राइज है इसे कहा जाता है नोबेल प्राइज फॉर वाटर। ठीक है, वाटर का नोबेल प्राइज इसे कहा जाता है, इस वजह से ये प्राइज और भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि नोबेल प्राइज कितने फील्ड में दिए जाते हैं, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। नाइन्टी फोर्थ अकेडमी अवार्ड, जिसको कि ऑस्कर अवार्ड के रूप में भी जाना जाता है, हाल ही में academy of motion picture art और साइंस की तरफ से ये अवार्ड दिया गया ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ March 2022 के दिन। कहाँ पे? लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर के अंदर एक सेरेमनी थी, वहां पे ये अवार्ड दिया गया। अब ये जो अवार्ड है ये फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 के बीच में जो इम्पोर्टेंट मूवीज वगैरह थी उनके लिए दिया गया। और आपको जो चीजें याद करनी है, लाइक बेस्ट पिक्चर का अवार्ड किसको दिया, कॉडा को दिया गया। बेस्ट एक्ट्रेस जेसिका चैस्टेन को दिया गया। बेस्ट डायरेक्टर जेन कैंपियन को दिया गया। बेस्ट एक्टर विल स्मिथ को दिया गया। Best original screenplay Belfast को दिया गया। Best international feature film Drive My Car को दिया गया। Best documentary Summer of the Soul है और best original song No Time to Die है। तो ये जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए मैंने पहले से ही हाईलाइट कर दी थी, इनको आपको लर्न करना होगा। नेक्स्ट न्यूज आती है कि एक decentralised waste management technology park जो है वो दिल्ली के ईस्ट जाफराबाद के अंदर खोला जाएगा। ये जो टेक्नोलॉजी पार्क होगा यहाँ पे क्या किया जाएगा, वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड वर्क किया जाएगा। इसका जो सुझाव था वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी एडवाइजर जो थे सेंट्रल गवर्नमेंट के, उन्होंने दिया था और इसका इनॉग्रेशन भी उन्होंने ही किया है। तो इनका नाम क्या है, के विजय राघवन है, ठीक है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर हैं। हाल ही में यूनियन कैबिनेट, जिसके हेड होते हैं prime minister, so prime minister Narendra Modi ने अप्रूव कर दिया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को नेक्स्ट सिक्स मंथ के टाइम पीरियड के लिए, और अब ये जो स्कीम है वो 2022 तक के लिए एक्सटेंड कर दी जा चुकी है। इसे इसका फेज फाइव कहा जाएगा। फेज फाइव March 2022 तक खत्म हो रहा था, तो उसके बाद अब अगले महीने से भी ये स्कीम कंटिन्यू रहने वाली है। इस स्कीम के थ्रू क्या होता है, पर पर्सन को 5 किलोग्राम फ्री रेशन एडिशनली अवेलेबल किया जाता है, जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 है उसके थ्रू जो दिया जा रहा है, उसके साथ साथ इन एडिशन पर पर्सन यहाँ पे 5 किलोग्राम दिए जा रहे हैं पर मंथ। नेक्स्ट न्यूज आती है कि पीवी सिंधु ने स्विस ओपन 2022 जीत लिया है। इसके लिए इन्होंने बुसानन ओनु बैम्ब्रोकन को हराया है, जो कि कहाँ की थी, थाईलैंड की थी। और ये जो मैच था वो बेसिल स्विट्जरलैंड के अंदर आयोजित किया गया था। ये जो पर्टिकुलर इवेंट है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इस साल का सेकंड टाइटल होने वाला है किनके लिए, पीवी सिंधु के लिए। इसके पहले आपने पढ़ा था current affairs में सैयद मोदी इंडिया इंटरनेशनल भी इन्होंने जीता था, ठीक है, ये एक तो याद रखना है आपको। और ये वाला जो प्राइज है स्विस ओपन जीतने वाली, ये सेकंड वुमेन इंडियन है, क्योंकि इनके पहले साइना नेहवाल ने भी ये अवार्ड जीता हुआ है। हाल ही में आईएनएस वलसूरे को president colour by president Ramnath Kovind award दिया गया। तो इंडियन प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने आईएनएस वलसुरु को या वलसारा को प्रेसिडेंट कलर का अवार्ड दिया। प्रेसिडेंट कलर का जो अवार्ड होता है वो Military यूनिट्स में हाईएस्ट अवार्ड के रूप में जाना जाता है। अब आईएनएस वलसूरा क्या है, तो इसे 1942 के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। इंडियन नेवी का एक ट्रेनिंग एस्टैब्लिशमेंट है, यानी कि यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ट्रेनिंग अवेलेबल करवाते हैं। ट्रेनिंग किन किन को अवेलेबल करवाते हैं, तो इंडियन नेवी पर्सनल्स को, इंडियन कोस्ट गार्ड को यहाँ पे क्या किया जाता है, ट्रेनिंग उपलब्ध करवाई जाती है। हाल ही में जो ट्यूलिप गार्डन है, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन कहाँ पे है, श्रीनगर के अंदर है, उसे वापस से खोल दिया गया है। सो, ये जो ट्यूलिप गार्डन है, जैसा कि आप फोटो में ही देख पा रहे हैं कि कितना आकर्षक है ये, तो इसे खोला गया है श्रीनगर के ट्यूलिप फेस्टिवल के लिए। ये जो ट्यूलिप गार्डन है ये जाबरवान रेंज, ऊपर जो आप माउंटेन देख रहे हैं इन्हें क्या कहा जाता है, जबरवान रेंज कहा जाता है, उसके फुट हिल्स में अवेलेबल है। इस ट्यूलिप गार्डन को 2008 के अंदर खोला गया था, स्टैब्लिश किया गया था और इसका नाम रखा गया था इंदिरा गांधी के नाम पे। So Indira Gandhi memorial, Indira Gandhi memorial tulip garden के रूप में ये यहाँ पे जाना जाता है।
हाल ही में फिफ्थ एडिशन मंगलारू कंबाला का आयोजित किया गया। ठीक है, मंगलुरु कंबाला का फिफ्थ एडिशन आयोजित किया गया। कहाँ पे? गोल्डफिन सिटी बंगूरा कुलूर के अंदर 26 से लेकर 27 मार्च के बीच में। ये जो मंगालुरु कंबाला है ये क्या है? तो आप लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि it is a buffalo race. ठीक है, बफेलो रेस है, हर साल होता है। कहाँ पे हो रहा है? कर्नाटका के अंदर हो रहा है। ठीक है, तो कर्नाटका से एसोसिएटेड है, याद रखिएगा। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट और क्वेरीज को सॉल्व किया जाएगा। अगर आप RIMC, RMS, All India Sainik School या फिर जवाहर नवोदय विद्यालय से रिलेटेड एंट्रेंस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको डेमो लेक्चर्स अवेलेबल है वहाँ पे। और अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पे व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।